अश्राम्रीकूम आज हम देखेंगे 10 पालाजी का चैप्टर नमबर 3 कोडिनेशन और कंट्रूर का टॉपिक है द्वी एन आफ हुमन नर्वेश सिस्टम लांस्ति हमने लेक्षर स्टुरेंट स्टुरेंट किया था उसमें हमने देखा था कि नर्वेश सिस्टम होता है हम आज हमने देखने के ड्वी एन आफ सेंटर नर्वेश सिस्टम हमारे पास सेंटर नर्वेश सिस्टम है उसमें कि स्टरा से होती है इसमें रेज़ इसमें अगर हम बात करते हैं निससे उनमन नर्वस इस्टम जो है वो डिवाइड होता है दो सिस्टम में एक होता है जोजbecस दूशी में अधिनर सभी हम लेखते हैं ध्यूस दूसरा पर नर्वस सिस्टे में और हम डिवाइड कर। कि इसके में पॉंट्स देखे तो हम कहते हैं कि सेंटल नवस सिस्टम में दो बेसीज़ें आ जाती है एक होता है ब्रेन इसके साथ दूसरी चीज है स्पाइनल काड को जा तो पैरीफॉर नवस सिस्टम है इसमें बेसिक लई आ जाती हैं वह नर्व को जो होती हैמע ब्यार्ट सी फिर स्पाइननल कारड से अद्झ हमने जो हमारा बेसिक पॉइंट है वह ब्रेम है खाल हम तुक्षा देखना है ब्रेन का तरह किस तरह से होता है कोण Route मेजर पॉइंट्स है अगर हम ब्रेंट करें तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं ब्रेंड क्या चीज़ है हमने लास लेक्षर में स्टडी किया था कि हुमन की बाडी के अंदर कोडिनेशन के लिए एक स्पेसिफिक स्टक्चर होता है जो पूरी बाडी को कोडिनेट करता है पह सारे function को कंट्रोल करता है नियुक्त की बाडी में वहको कौडिनेटर या वह हमारा ब्रेंट में हैं जो सारे की सारी गाली आक्टिविटी को कंट्रोल करता है कि हमारा हमारा क्रिवर क्यों भा था हमारे protection करा रहे हमारी determination system को हर चीज़ का हमारी बाडी के अंदर specific function है function इस तरह से है कि जैसा structure है structure के हिसाब से उसका function है जो brand का structure है वो specific है कि उसने क्या करना है उसने पूरी body की जो activities हैं उनको control करना है कि brand के अंदर specialized कि समके structure present हैं जो क्या करते हैं जो coordination को control करते हम दो एक फिड़ी है और इता कि इदर है ना तो यह में होता है ना यह आपерш model में है और स्टन को आप कहते हैं क्रायनियम आपका ब्रेन कि इदर है क्रायनियम के अंदर नहीं के एपकरि है जो आपका क्रायL है उसके अंदर है आपका brand हमने देखना है कि यह brand का structure किस तरह से है सबसे पहले अगर अगर आप अपने जहन में कोई स्कल कंसीडर करें तो आप कहते हैं कि सबसे पहले आती है थरी लेयर्स यह cranium के साथ सबसे पहले आ जाती है थरी लेयर्स ब्रेंड की इनको यह ये जो लेयर्स हैं इनको आप मेंब्रेंज भी कहते हैं इनको आप मेनेंजीज भी कहते हैं इनका काम क्या है ये जो त्री लेयर्स हैं इनका काम ये है कि ये जो क्रेनियम है ये जो सकल है इसके अंदर जो आपके पास ब्रेंड है उसको प्रोटेक्ट करना कि आप कहते हैं कि की季तिती तेही होती है इसने जो तीं लेइर्ज नाव परोटेक्ट Money को परोटेक्ट करना denialिक को एक्सिड Suppose घूतिह C को प्रोटेक्शों परवाई करते हैं अब क्या होता है एक के के लेर्ज होती है एक by नाम क्या है कि करनियम के अंदर और चीज होती है जिसका कहतते हैं सब्सक्ता जिसको नहीं नाम धिया स्था पाइनल स्पाइनल फ्लूड में साटी को Albanra के गयर के इसको काम ब्रेंट को स्थेडी करें कि हमने डिवाइड किया है ब्रेंड को तीन मेजर पास में सबसे पहले हम कहते हैं कि ब्रेंड में आ जाता है हाइंड ब्रेंड प्पूर ब्रेंड और देन हैं आपके पास मिड ब्रेंड हमने यह तीन पर्स डिवाइड का दिये इस ब्रेंड के अपनी असानी के लिए के हम स्टेडी का सकें कि ब्रेंड के अंदर कौन-कौन से important structures हैं हम कहते हैं कि ब्रेंड में तीन important structure है एक है अगर हम consider करते हैं फोर ड्रेंड को अगर आपको मैं एक sample दिखा दूँ इसका brand का कि ब्रेंड किस तरह से होता है तो आपको इसमें से मजीद समझ आ जाएगी कि ब्रेंड का sample किस तरह से होता है यह आप देखें आपको नजर आ रहा होगा कि इसमें यह है हमारा सब्ilen का इस तरह ती होता है यह वाली चीज है यह अधर यह पिश्ट इसकर को प्रेंद आप तो तो यह इस तरह से आपको इस तर्चर नजर आता है ठीक है यह इसका इंसाइड व्यू है यह इस तरह से देखें इस तरह से बिल्कुल पैक्ड होता है ठीक है समझागी सब लोगं को इसका एक और ग्राफ भी देखेंगे कि हम कि अदिन के पार्ट में हमने देखा मेजर हम कहते हैं कि इसका फॉर्ट ब्राइंड का फॉर्ट पार्ट है वह men इक फोर्ट रेंसमें इंपणत्या यह है कि आपको objective भी पूछा जाता है कि भिए वीविघ्राइबत Ο four brane सबसे लाजस पॉर्ट है वह एक है इसमें लिख लिए है कि फूर ब्रैन क्या है लाजस्ट पाइट अफ ब्रैंड लाजस्ट पार्ट है और हम यह कहते हैं कि यह एक है यह उमन्स के अंदर फुली डिवैल्प रोता है वली डिल्फ ए इंदर कि हुँमन्स ऐ फोली डिवल्फ हुआ हो चाहिते हैं थीन पर्स आ जते हमने ब्रैन को डिवाइड कर्ते हैं हिसमें सब से पहले आजाता है कि SAM नेक्स्त है हमारे पाण थालामज दैन है हमारे पास ही पोचिल अ मास तीन पास इसके इने इसके अब इसके इनके पाण में इनका क्या गया है अभी हम देखे लिए इसके डाय ग्राम अगर आप इस में से यह देखें अगर आप यहां से देखें यहां पर देखें हमने ब्रैंड की बात किया है कि इसके अंदर सबसे पहले होता है सैरी ब्रम होता है थैलमस होता है और हाइपो थैलमस होता है यह देखें आपको थैलमस नजर आ रहा है यह हाइपो थैलमस है और यह जो चीज है यह सारी यह जो म क्पोर्य का सबसे सटरे में का सबसे चैलम का का सबसे प्राइब कि यह कंट्रोल करता है स्केल्टल मसल्स की मूव्मिक्ट को और इमोशन को उफ्ट इसमें देखते हैं क्या सबसे दिखक है हुआ है boldam होता है अब d देखते हैं का function क्या है थालमस का क्या function आउन सबसे बड़ा पार्ट होता है इसमें कहते हैं सबसे बड़ा पार्ट होता है इसका काम क्या है यह कंट्रोल करता है मसल मुवमिंट को थिंकिंग को और इमोशन को अब यह इसका फंक्शन है कि यह कंट्रोल करता है मसल की मुवमिंट को थिंकिंग को और साथ इमोशन को me McMahon इसमें देखते हैं कि ये आपके पास four brain है कि दो हम잇जआ में इसको हम डिवाइड करते हैं इस के दो mechan interaction कंग तरहें कि दो है या सेरेब्रम को अगर हाप ठीवाइब करेंगे तो इसके दो पार्ट बनते हैं एक है राइथ हैमिस्पेर गया रैपल के ते अ ज्युंट हाग ऑगर अगर इसी के हैमिस्फियर को फर्दर डिवाइड करें तो इसके फूर पास बनते हैं कि अगर आप कहते हैं कि आपके पास डायग्राम में देख लेते हैं इसकी डायग्राम में अगर आप बनाएं आप कहते हैं कि यह आपके पास है सहरी ब्रम इसके सबसे पहले आप इस तरह से दे पूर लोब बन जाते हैं एक होता है आपके पास टेम्पोरल लोब फ्रेंटल लोब और सीपीटल लोब और आप कहते हैं इसमें जो लास्ट पॉइंट है वो है प्राइटल लोब इसके सेरीब्रल के चार फर्दर पॉइंट बन जाते हैं अब आपने देखना है कि इसमें फ्रेंटल लोब का क्या काम है टेम्पोरल का प्राइटल लोब और ऑसिपीटल लोब का जो आपके पास है फ्रेंटल लोब इसका काम यह है कि इसने कंट्रोल करना है आपकी मूवमिंट को और आपकी आप जो बोलते हैं उसको इसने कंट्रोल करना है यह जो आपके पास è काम है इसका काम है एक टोन मोब्यम्मेट को कंट्रॉल करना दूसरा जो आप बोलते हैं उसको कंट्रॉल करना किसका काम है यह है फ्रइडिय लोग और फ्रंता लॉब किस का पास यह सेरी ब्रहम का पास ऑपनेस्स आपके पास there करते हैं कि यह जो लर्निंग करते हैं इसको कौन करता है अब क्या काम है इसमें आ जाता है लर्निंग को कंट्रोल करना feeling जो आप hearing करते हैं यह कौन कंट्रोल का रहा होता है आपके टैंपोरल लोग नेक्स्ट आपके पास आपका ऑसीपीटल लोग ऑसीपीटल से ही आपको पता चाल जाएगा कि इसका मतलब है कि यह आपकी वियन और कलर परसेप्शन को कंट्रोल करते हैं आपकी आई साइट को को कंट्रोल कर रहा होता है करा है ऑसीपीटल लोग किसका है सहुरी ब्रम का बारख ल्ट चाहँ पुएंट के अपने अलाइदा फोक्शन हम्षन यह कंट्रोल करते हैं को मैंस्ट आपके पास ब्रेंध में फोर ब्रैन में इसका अगला पॉइंट आ जाता है आपके पास थैलमस और डैन है आपके पास हालपो थैलमस अभी आप देखते हैं कि आपके पास है थैलमस थैलमस किदर होता है आपके पास अगर सेरी ब्रम है तो सेरी ब्रम के साथ रैप हुआ होता है थैलमस इसका काम क्या होता है यह message convey करता है receptors to cerebrum और इसका काम क्या है कि फर्दर यह क्या करता है brain perceptions और consciousness को control करती है कौन सी चीज़ थैलमस यहाँ पर देखें थैलमस का क्या काम है कि यह होता किदर है यह rap डुआ होता है cerebrum पर इसका काम क्या है कि यह message convey करता है convey message to cerebrum और control करता है यह pen perceptions को उसके साथ cautiousness को then last point है आपके पास hypothalamus यह होता कि दर है hypothalamus mid-brand के उपर होता है above the mid-brand और below the thalamus इसका size almond size होता है और इसका काम क्या है कि यह body temperature hunger and thirst को control करता है और इसका काम क्या है फर्दर के यह control करता है पिचोटी gland की secretions को कि यह होता कि दर है mid-brand के साथ control करता है यह thirst को hunger इन चीज़ों को यह control करता है और जो इसका major function है वो है यह control करता है फिचोटी gland की जो secretions होती हैं उनको कि आपके पास four brain next आपके पास mid-brand mid-brand कि दर होता है कि अगर आप देखें कि आपने कहां four brain होता है hind-brand होता है और mid-brand mid-brand आपके पास होगा hind-brand के दरम्यां hind-brand और four-brand के दरम्यान वाला जो portion है उसको आप कहते हैं यहां आप के पास मेंटरे पर इसका हम क्या सकते हैं कि अगर हम बात करें bir brand हम कहते हैं कि यह होता है तो ने अगे अगर यह डोनों के दरम्यान में है तो इसका मतलब यह क्या करता है यह चो कॉनेक्शंच अक्रहाइड करता है यह चाहित एक तो यह कोगा करता है तो next हम देखेंगे इसके अंदर हाइंट ब्रैंट का क्या काम है हाइंट ब्रैंट के फंक्शन कोन कोन से हैं अभी आपने पड़ा है और इसमें में ब्रेंट के पार्ट से हैं